वित्त मंत्री द्वारा प्रस्तुत किए गए बजट को उत्तराखंड कांग्रेस अध्यक्ष प्रीतम सिंह ने बताया है कि बजट निराशाजनक है। प्रीतम सिंह ने कहा है कि अगर डबल इंजन एवं प्रचंड बहुमत के बाद भी उत्तराखंड के साथ ऐसा ही सौतेला व्यवहार करना पड़ा था तो फिर उत्तराखंड की जनता को बड़े बड़े सपने दिखाए क्यों गए? उन्होंने कहा कि बजट पूरी तरह से हवा हवाई होने के साथ ही फ्लॉप भी है।
जो बजट प्रस्तुत किया गया है, वो बजट बहुत घोर निराशाजनक वाला बजट है। आंकड़ों की जादूगरी की सिवाय इस बजट में ना तो किसानों के हितों को संरक्षित करने की कोई बात हुई है, नौजवान साथियों को रोजगार के परिप्रेक्ष्य में कोई बात नहीं है, बढ़ती हुई महँगाई पर कैसे अंकुश लगे इस परिप्रेक्ष्य में भी कोई बात जो है इस बजट में दिखाई नहीं देती है। और उत्तराखंड राज्य को तो इस बजट ने बहुत निराश करने का काम किया है। ग्रीन बोनस देने की बात लगातार जो है राज्य सरकार केंद्र सरकार से करती आ रही है। डबल इंजन की सरकार होने के बावजूद उत्तराखंड के हाथ ग्रीन बोनस से भी खाली है। रेल परियोजनाएँ जो उत्तराखंड राज्य के अंदर संचालित होनी चाहिए थी, उस परिप्रेक्ष्य में भी कोई बात नहीं कही गई है। मेट्रो की बात सरकार लगातार करती रही, लेकिन मेट्रो के परिप्रेक्ष्य में भी इस प्रदेश को वो निराशा हाथ लगी है। और अभी बजट पूरा पढ़ने के बाद पता चलेगा कि क्या स्थिति है, लेकिन जो मोटे तौर पर, सरसरी तौर पर जो बातें सामने उभर करके आई है, तो मैं कह सकता हूँ जनता से छलावा करने का काम जो है केंद्र की सरकार ने किया है।